Hello everyone, good morning all of you. Today we are going to start lesson 2, The Farmer's Riddle. किसान की पहेली। लो ए लॉन्ग टाइम एगो, बहुत समय पहले, देयर वाज ए फार्मर, एक किसान था, who lived somewhere in Baghdad, जो बगदाद में कहीं रहता था। He was not very rich, rich होता है बेटा अमीर, वह बहुत अमीर नहीं था। But he was very wise, wise होता है चतुर, लेकिन वह बहुत चतुर था। वन डे, एक दिन, व्हेन जब, he was ploughing the field, ploughing होता है बेटा खेत जोतना, जब वह अपना खेत जोत रहा था, the king pass that way, तो राजा उस रास्ते से गुजर रहा था। The farmer bow him with great respect, वो होता है झुकना। किसान राजा के सामने बड़े सम्मान के साथ झुका। द किंग स्टॉप्ड हिम, राजा उसके सामने रुका। एंड आस्क द फार्मर, और किसान से पूछा, how much money do you earn daily, तुम प्रतिदिन कितना कमा लेते हो, कितना धन कमा लेते हो। द फार्मर रिप्लाइड, फार्मर ने उत्तर दिया, that he earn only four shilling a day, वह केवल प्रतिदिन चार सीलिंग ही कमाता है। What do you do with them, तुम उनका क्या करते हो, जो चार सीलिंग जो प्रतिदिन तुम कमाते हो तो उसका तुम क्या करते हो। आस्क द किंग, राजा ने पूछा। Your majesty Maharaj, the farmer replied, किसान ने उत्तर दिया, I eat the first shilling, first shilling को तो मैं खाता हूँ। आई लैंड द सेकंड, दूसरी को उधार देता हूँ। The third I pay back, तीसरी को वापस लौटाता हूँ, जिससे मैंने लिया हुआ है उनको वापस लौटाता हूँ। And the fourth I throw away, और चौथी को मैं फेंक देता हूँ। The king did not understand, राजा यह नहीं समझा, व्हाट द फार्मर मीन, कि किसान जो है उसका अर्थ जो है जो उसने बताया वो क्या था, राजा इस बात को नहीं समझा। So he said to him, इसलिए उसने उससे कहा, राजा ने किसान से कहा, I do not get your meaning, मैं तुम्हारा मीनिंग नहीं समझा। Describe me what you want to say, विस्तार से बताओ वर्णन करके कि तुम क्या कहना चाहते हो। द फार्मर रिप्लाइड, किसान ने उत्तर दिया, your majesty Maharaj, with the first shilling I feed myself and my wife, पहली जो सीलिंग मैं कमाता हूँ उससे मैं खुद खाता हूँ और अपनी पत्नी को खिलाता हूँ। इन दिस वे, इस तरह से I eat the first shilling, इस तरह से मैंने फर्स्ट सीलिंग को खा लिया। विद the second ceiling, और दूसरी shilling, I feed my children, मैं अपने बच्चों को खिलाता हूँ। When I grow old and weak, जब मैं बूढ़ा हो जाऊँगा और कमज़ोर हो जाऊँगा, I will not be able to work, तो मैं काम नहीं कर सकूँगा। My children will then pay my back by looking after me, तो उस समय मेरे बच्चे मेरी देखभाल करके मुझे वापस जो है लौटाएंगे। अब मैं उनको खिला रहा हूँ, जब मैं बूढ़ा हो जाऊँगा तो वे मुझे खिलाएंगे। तो इस तरह से वो मुझे क्या करेंगे, मेरी सीलिंग वापस करेंगे। इन दिस वे, इस तरह से I lend my second shilling which I will get back in my old age, इस तरह से मैं अपनी दूसरी सीलिंग जब मैं बूढ़ा हो जाऊंगा तो उसे वापस प्राप्त कर लूँगा। With the third shilling I feed my old parents, और तीसरी सीलिंग से मैं अपने बुजुर्ग माता पिता को खिलाता हूँ। Who looked after me when I was a child, जिन्होंने मेरी देखभाल की थी जब मैं एक बच्चा था। बाय लुकिंग आफ्टर दैम, तो उनकी देखभाल करके, नाउ अब, इन देयर ओल्ड एज, उनकी इस, ओल्ड एज में, बुजुर्ग अवस्था में, I am sampling paying back my debt, तो मैं मेरा जो उधार लिया हुआ था ऋण उसको चुका रहा हूँ। So I can say that I pay back the third shilling, इस तरह से मैं अपनी तीसरी सीलिंग से अपना कर्ज चुका रहा हूँ। I spend the fourth shilling on feeding the poor, और चौथी सीलिंग से मैं गरीबों को खिलाता हूँ। I don't spend it for any profit, और यह मैं किसी लाभ के लिए नहीं करता। सो I can, इसलिए मैं, I can say, इसलिए मैं कह सकता हूँ कि that I throw away the fourth shilling, कि मैंने चौथी सीलिंग को, कि मैं चौथी सीलिंग को फेंक देता हूँ। The king was very pleased, राजा बहुत खुश था। To hear the answer of the farmer, राजा का उत्तर सुनकर। That was full of wisdom, जो बुद्धिमत्ता से भरा हुआ था। He gave the farmer some gold coins, उसने किसान को कुछ सोने के सिक्के दिए। एंड सैड, और कहा, प्रॉमिस मी, मुझसे वादा करो, that you will not tell this answer to anyone, कि तुम यह उत्तर किसी को भी नहीं बताओगे। अनटिल, जब तक, you have seen my face one hundred times, जब तक तुम मेरा चेहरा वन हंड्रेड टाइम नहीं देख लेते तब तक तुम ये उत्तर किसी को भी नहीं बताओगे। बेटा आज का आपका होमवर्क है, आपको Lesson-2 हाफ रीड करना है। थैंक्स।